ऐसे राज्य जहां मात्र 150 रुपे में बिग जाते हैं जिस्म। जुड़े रहे इस वीडियो के साथ क्योंकि हम दिखाने जा रहे हैं हमारे भारत देश के कुछ राज्यों के वो काले सच जिन को देख कर आज आपके होश पूरी तरह से उड़ने वाले हैं। उससे पहले ऐसे ही और रॉमांचिक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल प्लेनेट और इंडिया को सब्सक्राइब करना न भूलें। उत्तर प्रदेश और पस्चम बंगाल वे ऐसे ही कुछ राज्यों में आज जिस्म बेचने के धंडे पूरे जोरो शोरों पर हैं। और तो और ये धंडे गुप्त में ना होकर खुले आम हो रहे हैं। आपको ये सुनकर थोड़ा अजीब जरूर लगेगा लेकिन इन राज्यों में ये बात बेहद ही आम है। कि किसी जिस्म को खरीदने के लिए यहां महझ पचास से सौ रुपे ही खर्च करने पड़ते हैं। जिनाब मद्यप्रदेश के शुपुरी में तो जिस्म खरीदने का सौधा पचास से सौ रुपे के स्टाम पर होता है। ताकि खरीदने वाला ग्राहक या फिर खुद वो महिला ये लड़की धोका धड़ी ना कर सके। क्योंकि ये पूरा सौधा एक सरकारी कागज पर जो होता है, ये पूरी प्रक्रिया महज एक सौधा नहीं बलकि एक प्रथा है। जिहां आपने सही सुना, ये एक प्रथा है जिसको यहां के कुछ अलाके कई सालों से निभाते चले आ रहे हैं। आपको सुनकर कितनी भी हैरानी क्यों ना हो, लेकिन सच यही है। एक मीडिया रिपोर्ट के अनुसार इन लड़कियों के ऐसे धंदों को अपनाने की मूल वज़े हैं। उनके बड़े-बड़े शौक हैं। जैसे महंगा मॉबाइल खरीदना, स्कूटी या गाड़ी का होना, या फिर जेब वे मॉबाइल खर्चे के लिए पैसों का होना। ये वो जरूरते हैं जो घर वाले पूरी नहीं कर सकते। ऐसे में ये लड़की अपनी ही किसी पडोसी महिला के संपर्ख में आ जाती है, जो पहले से ही ऐसे धंदों में लिप्त है। जनाब यहां के रहने वाले कुछ परिवार अपनी बीटियों का खास ध्यान रखते हैं कि कहीं गुप्त तरीखे से उनकी बीटी भी ये धंदा शुरू ना कर दे। अमारे प्यारे भारत देश में नजाने क्यों ये सब बंद नहीं होता। ऐसी नजाने क्या कमिया हैं वहां की सरकार और पुलिस में जो ये धंदे लगातार कई सालों से यूँ ही चले आ रहे हैं। महज 150 रुपए में जिस्म के बिकने के इस धंदे को कैसे रोका जा सकता है। इस पर अपने राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजेगा। झाल